नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आपका GyanVeda चैनल पर। आज के आपके लिए हम एक बहुत इम्पोर्टेंट वीडियो लेके आए हैं जिसका नाम है निवेश portfolio कैसे बनाएँ। किसी भी इन्वेस्टर के लिए अगर वो इन्वेस्ट करना चाहता है तो उसके लिए ये बहुत ज़रूरी होता है कि वो अपना portfolio बनाए। हम ये भी आपको बताएँगे आप अपना portfolio कैसे बना सकते हैं, तो वीडियो एंड तक देखिए तो आपको सारी जानकारी मिलेगी। किसी ने अगर चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट किया तो please don't forget to subscribe, like and share. आप बेल आइकॉन दबाइए तो आपको नए-नए वीडियो के नोटिफिकेशंस आते रहेंगे। आज के इस वीडियो में हम कोशिश करने वाले हैं आपका portfolio क्यों बनाना है, कैसे बनाना है और उसमें आपके लक्ष्य, जोखिम और आपका काल अवधि जो है उसको कैसे इंक्लूड करके अच्छा portfolio बनाया जा सकता है। उसके बाद हम देखेंगे कि डिफरेंट टाइप्स ऑफ portfolio कैसे होते हैं। उसके बाद इन्वेस्टमेंट के ऑप्शन क्या मिलते हैं, जैसे कि हम इन्वेस्ट कर सकते हैं FD, बॉन्ड, सोने में इन्वेस्ट कर सकते हैं, mutual fund है, Direct Equity है, ulip है, ppf, nps, ये सारे Options हम डिस्कस करेंगे। उसमें से आप चूज कर सकते हैं कि आपके लिए सही निवेश portfolio कैसे बन सकता है। अब अपना निवेश portfolio क्यों बनाना है, इसके अलग-अलग आंसर्स हो सकते हैं। किसी का अपना आर्थिक लक्ष्य अचीव करना है, किसी को अपने लिए धन जुटाना है, किसी को अपनी भविष्य की ज़रूरतें पूरी करनी है, किसी को अपने Retirement Planning करनी होगी। मुझे ऐसा भी लग सकता है कि मुझे अपने बच्चों की शिक्षा के लिए पैसे जमा करने हैं और किसी को अपने इमरजेंसी फंडिंग के लिए जो अनप्रेडिक्टेड है उसके लिए भी हमें फंड की ज़रूरत पड़ सकती है, तो इसके लिए भी हम एक portfolio बना सकते हैं। जब हम portfolio बनाते हैं तो उसमें कुछ घटक जो है वो हम इंक्लूड करने पड़ते हैं। जैसे कि हमें देखना पड़ता है कि हम जहाँ पे इन्वेस्ट कर रहे हैं वो फंड सिक्योर है या नहीं। हम किसी को भी अगर पैसे देते हैं और हमें लगता है कि हमारे पैसे डूब जाएँगे तो हम थोड़े ही वहाँ पे पैसे लगाएँगे। उसके बाद हमें लगता है कि हमारी जो wealth है जो बढ़नी चाहिए, जो हम इन्वेस्ट कर रहे हैं उसको अच्छी तरीके से बढ़ना चाहिए। उसके बाद कंसिस्टेंटली उससे कुछ इनकम भी जनरेट होना चाहिए, ऐसा भी किसी लोगों का अपेक्षा होती है। हमारे Investment Portfolio में हमारे चॉइस के अनुसार हम काफ़ी सारे विकल्प को चूज कर सकते हैं। जैसे कुछ लोगों को लगता है कि Fixed Deposit में पैसे जमा करें, किसी को लगता है कि post office saving scheme उसके लिए सेफ है, किसी को लगता है गवर्नमेंट की स्कीम में अच्छी सेफ्टी है, किसी को गोल्ड में भी रुचि होती है। कुछ लोग डायरेक्ट गोल्ड खरीदना पसंद करते हैं, कुछ लोग सोवरेन गोल्ड Bonds या ईटीएफ में भी पैसे लगाते हैं। उसके बाद कुछ लोगों को Bonds खरीदना अच्छा लगता है, कुछ Liquid Funds का ऑप्शन है। Mutual Funds में तो काफ़ी सारे अवेलेबिलिटी है और हमारे चैनल पे भी इसके काफ़ी सारे वीडियोस आपके लिए मौजूद है। किसी को Direct Equity पे भी इन्वेस्ट करने में भरोसा होता है। कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनको national pension scheme, unit linked insurance plan में भी अच्छी खासी रुचि होती है।
कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जो सोचते हैं कि ppf में अच्छा खासा पैसा हम इन्वेस्ट कर सकते हैं। उसके कुछ लिमिटेशंस भी होते हैं, कुछ फ़ायदे होते हैं, कुछ नुकसान भी हो सकते हैं। तो हम कोशिश करेंगे मैक्सिमम आपको आंसर देने की। निवेश और निवेश के Portfolio को डिज़ाइन करने से पहले आपको कुछ आंसर्स अपने लिए देने पड़ेंगे। ये आंसर्स कोई और आपके बिहाफ नहीं दे सकता है। जैसे कि है आपका लक्ष्य क्या है, आपका ध्येय क्या है जिसको आप साध्य करने के लिए Portfolio डिज़ाइन कर रहे हैं। उसके बाद आपकी क्षमता कितनी है किसी भी तरह की जोखिम सहन करने के लिए। उसके बाद किस कार्यकाल या कार्य अवधि के लिए आप पैसे लगाना चाहते हैं। अगर आपके पास इसके आंसर्स है तभी आप अपना एक अच्छा Portfolio बना सकते हैं। अलग-अलग लोगों के अपने Portfolio के लक्ष्य अलग हो सकते हैं। जैसे कुछ लोगों के अपने बच्चों की शिक्षा के लिए पैसे जुटाने हैं, किसी को Retirement Planning करनी है, किसी को घर खरीदना है, किसी को बिजनेस के लिए पैसा चाहिए, किसी को वाहन खरीदी करने के लिए पैसे चाहिए, या किसी लोगों को अपने लाइफस्टाइल पे पैसे जुटाना पसंद करते हैं, जिनको मतलब भविष्य में किसी ट्रिप पे जाना है, कहीं पे फॉरेन टूर पे जाना है, ऐसे काफ़ी सारे लक्ष्य होते हैं। तो आप अपने मन में भी ये ठान लीजिए कि आपको किस लक्ष्य के लिए पैसे जुटाने हैं, तो उस हिसाब से आप इन्वेस्टमेंट स्टार्ट कर पाएंगे। Portfolio बिल्ड करने के बाद आप कितनी जोखिम ले सकते हैं ये भी आपको डिसाइड करना है। कुछ Factors पे डिपेंड भी करता है, जैसे आपका एज अभी कितना है। आपका अगर एज कम है तो आप चाहे तो ज़्यादा रिस्क भी ले सकते हैं। आपकी अर्निंग कितनी है, आपकी सेविंग कैपेसिटी कितनी है, ये भी आपके Portfolio की जोखिम को दर्शा सकता है। उसके बाद कभी-कभी होता है कि आपका goal है अगले दो सालों में, अगर मान लीजिए अभी मार्केट निगेटिव जाता है तो आप अपना जो goal है वो आगे बढ़ा सकते हैं क्या, या फिर आपको कम रिटर्न में आप चला सकते हैं क्या, ये भी आपको डिसाइड करना होता है Portfolio डिज़ाइन करने के टाइम। Portfolio के जो Factors हमने दिखाए हैं उस पर डिपेंड करता है कि आपके Portfolio का जो टाइप है या प्रकार वो डिपेंड करता है। कुछ लोगों को कंजर्वेटिव Portfolio बनाने की आदत हो, किसी को अपने Portfolio में ग्रोथ चाहिए, किसी को एग्रेसिव Portfolio बनाना भी पसंद आ सकता है, या कुछ लोग सुपर एग्रेसिव भी हो सकते हैं Portfolio के। अगर आप चाहते हैं अपने Portfolio में equity को भी स्थान देने के लिए तो कुछ Options आपके लिए हो सकते हैं, जैसे आप Direct Equity में जा सकते हैं, उसमें आप large cap के आपको स्टॉक्स है, mid cap है, small cap है। कुछ लोगों को अच्छा लगता है आप एक value टाइप के स्टॉक्स पिक करना और उसमें आप भरोसा करना, चाहे थोड़ा सा रिटर्न कम क्यों ना आ जाए। कुछ लोगों को आदत होती है कि मल्टी बैगर स्टॉक ढूंढने की आदत होती है, और कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जिनको छोटे-छोटे दामों वाले पेनी स्टॉक्स में इंटरेस्ट होता है। तो सबका अपना अपना नज़रिया होता है और चॉइस होती है। तो आपके लिए क्या सही है ये भी आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं।
अगर आप खुद से स्टॉक्स पिक नहीं करते या आपको कॉन्फिडेंस नहीं है तो आपके लिए mutual fund ये एक ऑप्शन हो सकता है। उसमें भी आपके कई फायदे हो सकते हैं। डिफरेंट टाइप्स के mutual funds मार्केट में अवेलेबल है। जैसे equity में हम देख सकते हैं कि large cap या ब्लू चिप टाइप के भी फंड्स मार्केट में अवेलेबल है, mid cap के फंड्स अवेलेबल है, small cap के equity फंड्स भी है। इस पर भी काफ़ी सारे वीडियोस हमारे चैनल पे अवेलेबल है, आप देख सकते हैं। उसके बाद किसी को मल्टीपल असेट्स चाहिए equity में ही, तो आप फ्लेक्सी कैप या मल्टी कैप का ऑप्शन चूज कर सकते हैं। किसी को थोड़ा सा कम रिस्क लेना है तो आपके लिए सेक्टोरल या थीमेटिक या फोकस्ड फंड्स है, इसमें रिस्क कैपेसिटी जो अलग हो सकता है। किसी को लगता है कि आपको थोड़ा सा Allocation जो है वो debt में भी होना चाहिए, तो आप hybrid, balanced या balanced एडवांटेज फंड्स में भी आप निवेश कर सकते हैं। तो आप ये देख सकते हैं, चैनल पे इसके भी वीडियोस अवेलेबल है। उसके बाद आपको और कम रिस्क लेनी है तो आपके लिए debt फंड्स है, बॉन्ड फंड्स है, Liquid Funds है। तो आप कमेंट में ये भी बता सकते हैं कि आपको किस टाइप के mutual fund में रुचि है, तो हम उस पर भी आपको ज़्यादा वीडियोस दे सकते हैं। आप ये सारी चीज़ें कंसिडर कर लेंगे तो उसके बाद आप एक अपने portfolio का Allocation जो है वो डिसाइड कर सकते हैं। जैसे हमने यहाँ पे आपके लिए कुछ सैंपल्स लेके आए हैं, आप चाहिए तो क्या कीजिए, आप एक वीडियो को थोड़ा सा पॉज करके ये टेबल्स डिटेल में देख सकते हैं। हम यहाँ पे मल्टीपल पोर्टफोलियोज आपको दिखाएंगे और डिफरेंट टाइप्स के। यहाँ पे हमने कंसिडर किया है आपका एज जो है वो 20 से 30 साल का, आपका जो हॉरिजॉन है वो कम से कम 20 साल का है। उसमें हमने चार टाइप के पोर्टफोलियोज यहाँ पे बनाए हैं, सुपर एग्रेसिव, एग्रेसिव ग्रोथ या कंजर्वेटिव। Allocation भी डिफरेंट डिफरेंट है, सबका आप देख सकते हैं। जो सुपर एग्रेसिव है उसको FD और Bonds में कम पैसे डालना अच्छा लग सकता है, वही कंजर्वेटिव में ये Allocation बढ़ जाता है। फिर जो सुपर एग्रेसिव है वो चाहे चूज कर सकता है स्टॉक्स में ऑलमोस्ट थर्टी परसेंट, तो कंजर्वेटिव वाला कह सकता है कि नहीं नहीं मुझे स्टॉक में रिस्क तो नहीं लेना है, उससे बेटर है मैं गोल्ड में इन्वेस्टमेंट कर सकता हूँ या फिर mutual funds में डाल सकता हूँ। तो आप कमेंट्स में बता सकते हैं इसमें से कौन सा portfolio जो है आपके लिए अच्छा लग रहा है। लीजिए आपका एज जो है तीस से चालीस साल का है, उसके लिए भी हमने पोर्टफोलियोज यहाँ पे डिजाइन करने की कोशिश की है। ज़रूरी नहीं है कि इतने सारे एसेट्स आपके लिए लगे या इतने सारे आपके लिए बस हो, आप इससे ज़्यादा भी असेट्स में इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। आप वो भी बस बता सकते हैं हमें कि आपको किस, किसी और असेट में रुचि है और वो इसमें नहीं है, तो उससे भी हमें थोड़ा सा ज्ञान हो जाएगा। यहाँ पे तीस से चालीस में हमने क्या देखा, चाहे तो आप स्टॉक्स में थोड़ा सा हल्का सा कम Allocation कर सकते हैं और mutual fund में बढ़ा सकते हैं। किसी लोगों को लगता है कि अभी हमारा टाइम है कि nps में ज़्यादा पैसे लगाए, तो इस टाइप के काफ़ी सारे portfolio आप डिज़ाइन कर सकते हैं। अब देखते हैं और एक कैटेगरी जहाँ पे एज थोड़ा सा और बढ़ जाता है। यहाँ पे देखते हैं कि 40 से 50 साल की आपकी उम्र है, फिर भी आप देख रहे हैं कि 20 साल का आप portfolio बनाने की कोशिश कर रहे हैं।
अब देखते हैं यहाँ पे क्या हो रहा है कि थोड़ा सा FD और Bonds में परसेंटेज थोड़ा सा बढ़ रहा है, स्टॉक और equity में थोड़ा सा कम हो रहा है और इधर कंजर्वेटिव में थोड़ा गोल्ड की तरफ भी आपका आकर्षण। यहाँ पे देख सकते हैं FD और Bonds और गोल्ड, इसमें ही आपका ऑलमोस्ट 55% आपका Allocation है। तो आप काफ़ी सारे Portfolio जो है अपने लिए बना सकते हैं और इसमें और भी चेंजेस कैसे कर सकते हैं ये भी हम आगे की स्लाइड में देखेंगे। अब समझो आपने अपना Portfolio बिल्ड भी कर लिया, डिजाइन कर लिया और आपको इन्वेस्टमेंट करनी है, तो आप उसके लिए एक Strategy भी अपना सकते हैं जो आपके लिए फ़ायदेमंद हो सकती है। इस पे भी हमारे काफ़ी सारे वीडियोस चैनल पे अवेलेबल है, आप देख सकते हैं। अब देख सकते हैं यहाँ पे कि equity में अगर आप इन्वेस्टमेंट करते हैं हम आपको sip सजेस्ट कर सकते हैं। उसके बाद जैसे जैसे आपकी अर्निंग बढ़ती है या सेविंग एबिलिटी बढ़ती है तो आप अपना इन्वेस्टमेंट थोड़ा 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 बढ़ा सकते हैं। उसके बाद अगर मार्केट निगेटिव परफॉर्म है और आपको equity में रुचि है तो आप equity में क्या सर थोड़ा सा top up कर सकते हैं आपके पास अगर कैश अवेलेबल है तो। उसके बाद अगर लमसम आपके पास अवेलेबल है तो आप debt में इनिशियली डाल के उसके बाद एसटीपी में मूव कर सकते हैं। उसके बाद थोड़ी सा डाइवर्सिफिकेशन भी आप कर सकते हैं, उससे क्या होगा आपकी रिस्क जो है थोड़ी सी कम हो जाती है। उसके बाद आपको ये जानना भी ज़रूरी है कि किसी भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले कि जो आपको रिटर्न मिलेंगे उस पर कितना टैक्स लगने वाला है, क्योंकि अगर आपका काफ़ी सारा अर्निंग जो रिटर्न है वो अगर टैक्स में ही जाएगा तो उसमें आपका जो साध्य है या goal है जो अचीव नहीं होगा। उसके बाद आपको ये भी चाहिए कि आपके Portfolio की रीबैलेंसिंग कैसे करनी है। आपको कुछ समय के पश्चात आपको देखना चाहिए कि आपका Portfolio कैसे परफॉर्म कर रहा है, वो राइट ट्रैक पे है या नहीं। उसके बाद आपको ये भी Strategy बनाना चाहिए कि आप रिडीम्पशन कैसे करोगे, रिडीम्पशन कब करोगे और कहाँ करोगे। इस पर भी कुछ वीडियोस यहाँ पे आ जाएंगे। आपको अगर कुछ क्वेश्चंस है इसमें तो आप कमेंट बॉक्स में प्लीज़ लिखिए। GyanVeda आपके लिए ऐसे काफ़ी सारे वीडियोस लेके आएगा और आपको अगर किसी और चीज़ में रुचि है तो आप वह भी कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं, तो हम आपके लिए वहाँ पे भी नए वीडियोस बना सकते हैं। तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, लाइक कीजिए, मित्रों के साथ शेयर कीजिए, तो आप उनको भी आप मदद मिलेगी। और उसके बाद बेल आइकन दबाइए तो आपको हमारे नेक्स्ट वीडियो का भी नोटिफिकेशंस आता रहेगा। हैप्पी इन्वेस्टिंग, धन्यवाद।